हेलो दोस्तों दोस्तों टेक्नोलॉजी सेक्टर ने काफ़ी लंबे टाइम में बहुत अच्छी रिटर्न्स दी है और टेक्नोलॉजी सेक्टर आने वाले पाँच सात सालों में मुझे एक ऐसा सेक्टर लगता है जो आपको अच्छी रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। तो आज हम एक फंड के बारे में बात करेंगे जो टेक्नोलॉजी सेक्टर में ही अपना मेजर पैसा इन्वेस्ट करता है, Tata Digital India Fund के बारे में। तो ये एक सेक्टोरल फंड है जो अपना मेजर पैसा टेक्नोलॉजी सेक्टर में लगाता है। तो इस वीडियो में हम डिटेल में देखेंगे इस फंड ने कहां अपना पैसा लगाया हुआ है, कितनी इसने रिटर्न्स दिए, कैसी वॉलेटिलिटी रही है और एंड में मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं।
तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये एक टेक्नोलॉजी सेक्टर का फंड है, यानी कि ये जो अपना मेजर पैसा है ये टेक्नोलॉजी सेक्टर की कंपनीज में इन्वेस्ट करता है। वहीं दोस्तों अगर हम इसके बेंचमार्क इंडेक्स की बात करते हैं तो BSE IT इसका बेंचमार्क इंडेक्स चल रहा है। और दोस्तों अगर इसकी लॉन्च डेट की बात करें तो दिसंबर 2015 में ये फंड लॉन्च हुआ है, तो लगभग छह साल के आसपास इस फंड को अभी हो चुके हैं, तो कंपैरेटिवली थोड़ा नया फंड ये यहाँ पर दिख रहा है। अब दोस्तों अगर इसके फंड मैनेजर की हम बात करते हैं तो इस फंड में दो मैनेजर अभी यहाँ पर काम कर रहे हैं। एक मिस मीता शेट्टी जो अप्रैल 2020 से इस फंड के साथ जुड़ी हुई है और मिस्टर वेंकट समाला जो इस फंड के साथ नवंबर 2020 से जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर एक थोड़ा नेगेटिव पॉइंट मुझे यहाँ पर दिखता है कि जो फंड मैनेजर है इसके कंपेरेटिवली नए हैं। ज्यादा मुझे कंफर्ट उन फंड्स में आता है जो पाँच छह सालों से लगातार अपना सेम फंड मैनेजर के साथ काम कर रहे हों। वहीं दोस्तों अब अगर हम इसके एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करें तो 3800 करोड़ के आसपास का एसेट अंडर मैनेजमेंट ये फंड हैंडल कर रहा है। वहीं दोस्तों अब अगर हम इसकी एसेट एलोकेशन की बात करें मार्केट कैप वाइज तो इसने सबसे ज्यादा पैसा लार्ज कैप कंपनीज में लगाया हुआ है 75% के आसपास, देन मिड कैप कंपनीज में 11% और स्मॉल कैप कंपनीज में 4% के आसपास। तो दोस्तों जो सेक्टोरल फंड्स होते हैं इनके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती है कि इनको किसी पर्टिकुलर मार्केट कैप की कंपनी में कितना पैसा लगाना है, लेकिन फिर भी ये फंड जो है ये लार्ज कैप कंपनीज में ज्यादा पैसा लगाते हुए चल रहा है, यानी कि विद इन टेक्नोलॉजी सेक्टर ये कंपैरेटिवली कम रिस्क यहाँ पर ले रहा है। वहीं अगर इसकी एक्सपेंस रेशो में हम लोग बात करते हैं तो एक्सपेंस रेशो इसकी काफी कम है, सिर्फ 0.43% की एक्सपेंस रेशो ये फंड चार्ज कर रहा है। और अगर हम इसकी कैटेगरी एवरेज की बात करते हैं तो कैटेगरी एवरेज एक्सपेंस रेशो 1.12% है, तो काफी कम एक्सपेंस रेशो है इस फंड की अगर हम इसकी बाकी सेक्टोरल फंड से कंपेयर करते हैं। अच्छी बात क्या है कि सेक्टोरल फंड्स में हम नॉर्मली देखेंगे 1% के आसपास की एक्सपेंस रेशो देखने को मिलती है, लेकिन ये फंड काफी कम एक्सपेंस रेशो चार्ज कर रहा है। और पिछले 6-8 महीने में जो मैंने इसका ट्रैक रिकॉर्ड देखा है, एक्सपेंस रेशो इसने लगातार अपनी कम की है, तो इन्वेस्टर्स के लिए ये एक काफी पॉजिटिव बात हो जाती है। वहीं दोस्तों अगर इसके एग्जिट पे हम यहाँ पर बात करते हैं तो अगर आप इस फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो अगर आप 30 दिन के अंदर अपना पैसा निकाल लेते हैं तो आपको 0.25% का एग्जिट लोड देना होगा। 30 दिन के बाद आप कुछ भी निकालते हैं तो कोई एग्जिट लोड नहीं देना होगा। तो यहाँ पर यह भी एक पॉजिटिव बात है कि एग्जिट लोड के एंगल से बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शन नहीं यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। अब आइए दोस्तों इस फंड की रिस्क रेशियो से इस फंड की इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी के बारे में हम समझने की कोशिश करते हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन इसकी 21.81 चल रही है, शार्प रेशियो इसकी 1.27 है, वहीं टर्नओवर रेशियो इसकी 52% चल रही है। इसको अगर मैं इसकी कैटेगरी एवरेज से कंपेयर करता हूं तो दोस्तों स्टैंडर्ड डेविएशन जो कैटेगरी एवरेज है वो 18.27 है। स्टैंडर्ड डेविएशन दोस्तों किसी भी फंड का ये बताता है कि एक फंड कितना ज्यादा वॉलेटाइल है रिटर्न देने के मामले में, और ये जितनी कम होती है उतनी एक फंड की ज्यादा अच्छी स्टेबिलिटी दिखाता है। तो ये फंड थोड़ा ज्यादा वॉलेटाइल है in comparison to its category average. वहीं दोस्तों शार्प रेशो किसी भी फंड का ये बताता है कि एक fund better risk adjusted return दे पा रहा है या नहीं, यानी कि कम रिस्क लेकर ज्यादा रिटर्न। और यहां पर जितनी ज्यादा शार्प रेशो होती है उतनी ज्यादा एक फंड की बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न दिखाता है। तो यहां पर शार्प रेशो के मामले में फंड बहुत अच्छा है, लगभग डबल इसकी शार्प रेशो है in comparison to category average, यानी कि ये कम रिस्क लेकर काफी अच्छी रिटर्न्स जनरेट कर पा रहा है। वहीं दोस्तों टर्नओवर रेशो किसी भी फंड का ये बताता है कि एक फंड कितना ज्यादा अपने पोर्टफोलियो में चेंजेस करता है, कितने ज्यादा शेयर्स को बाय और सेल करता है फ्रीक्वेंटली, और कम टर्नओवर रेशो एक फंड की बाय एंड होल्ड की स्ट्रेटेजी दिखाती है। और मुझे दोस्तों हमेशा से मैं आपको बताता हुआ आ रहा हूं, वो फंड्स हमेशा अच्छे लगते हैं जिनकी टर्नओवर रेशो कम होती है, यानी कि वो फंड्स जो भी कंपनीज को अपने पोर्टफोलियो में एक बार ही ऐड कर रहे हैं तो बहुत डिटेल्ड रिसर्च के साथ लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो में ऐड कर रहे हैं। तो ये यहाँ पर इसकी टर्नओवर रेशो लगभग 52% के आसपास है, जो कैटेगरी एवरेज टर्नओवर रेशो उससे आधी है, तो बहुत अच्छी टर्नओवर रेशो यहाँ पर मुझे दिख रही है। और बीइंग अ सेक्टोरल फंड्स ये काफी कम टर्नओवर रेशो मान सकते हैं आप। अब दोस्तों क्विकली मैं आपको इसकी सेक्टर वाइज एलोकेशन दिखा देता हूं। तो सेक्टर वाइज एलोकेशन में सबसे ज्यादा, जैसे कि मैंने आपको बताया था, टेक्नोलॉजी सेक्टर ही है 74.31%, लेकिन उसके अलावा थोड़ा बहुत यहाँ पर कम्युनिकेशन, इंजीनियरिंग, सर्विस सेक्टर भी आपको देखने को मिल रहा है। तो मेजरली टेक्नोलॉजी सेक्टर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि 100% पैसा टेक्नोलॉजी सेक्टर में ही लगाया जाता है। कुछ पोर्शन इसका डाइवर्सिफिकेशन के लिए और सेक्टर्स में भी लगाया जाता है, जैसे यहाँ पर आप कम्युनिकेशन, सर्विस, इंजीनियरिंग इस टाइप के सेक्टर यहाँ पर देख रहे हैं। वहीं दोस्तों अगर हम टॉप 10 कंपनीज पे यहाँ पर इसकी बात करते हैं तो सबसे ज्यादा एलोकेशन यहाँ पर इंफोसिस का है 21.25% के आसपास, TCS 12.45%, then Tech Mahindra, HCL Tech यहाँ पर आपको 9% के आसपास दोनों दिख रहे हैं। उसके अलावा Persistent Systems, Wipro, L and T Infotech, Mphasis, L and T Tech और भारती एयरटेल में भी इसका 3-3% के आसपास एलोकेशन है। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर टॉप 10 कंपनीज का इसका पोर्टफोलियो समझते हैं तो जैसे कि हमने देखा था कि मेजर पोर्शन ये लार्ज कैप टेक्नोलॉजी कंपनीज में लगा रहा है और यहाँ पर वो चीज देखने को मिल रही है। यहाँ पर आप देखेंगे कि इसने लगभग 50% पैसा अपना सिर्फ 4 कंपनीज में ही लगाया हुआ है, इन्फोसिस, टीसीएस, टेक महिंद्रा और एचसीएल टेक। तो इन चार कंपनीज के चलने ना चलने पे काफी ज्यादा इस फंड की रिटर्न्स डिपेंड करने वाली है। और यहाँ पर मुझे टॉप 10 में बहुत ज्यादा एलोकेशन जो अभी बहुत अच्छी कंपनीज जो चल रही हैं, थोड़ी रिस्की कंपनीज जैसे कि हैप्पीएस्ट माइंड, एफले इंडिया, जो मुझे कंपनीज ये अच्छी लगती है आईटी सेक्टर में, ये यहाँ पर नहीं दिख रही है। तो ये फंड थोड़ा ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी कंपनीज में पैसा लगाते हुए चल रहा है, TCS, Infosys, Tech Mahindra, HCL Tech, Wipro, और ज्यादा ये जो न्यू एज टेक्नोलॉजी वाली अभी जो रिसेंट में कंपनीज चल रही हैं, हैप्पीएस्ट माइंड हो गया, एफले इंडिया हो गया, माइंडट्री हो गया, वहां पर ज्यादा एलोकेशन यहाँ पर टॉप टेन में नहीं है। और रिसेंट में अभी इन्होंने भारती एयरटेल को भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया, तो ये थोड़ा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग जो ऑलरेडी प्रूवन कंपनीज हैं उन पे ज्यादा रिलाई करके ये फंड अभी चल रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम इसकी रिटर्न पे यहाँ पर बात करते हैं तो अगर आपने वन टाइम इन्वेस्टमेंट की होती दस हजार रुपए से इस फंड में, तो एक साल में इस फंड ने वो पैसा आपका उन्नीस हजार रुपए बना दिया है, यानी एक साल में इस फंड ने आपका जो पैसा है तिरानवे परसेंट की रिटर्न दी है। वहीं दोस्तों अगर आपने पांच साल पहले इस फंड में दस हजार रुपए लगा दिए होते तो वो दस हजार रुपए इस फंड ने आपके अड़तालीस हजार के आसपास बना दिए, यानी कि सैंतीस परसेंट की रिटर्न इस फंड ने आपको पांच सालों में जनरेट करके दी है। तो दोस्तों बहुत अच्छी रिटर्न्स है। टेक्नोलॉजी सेक्टर में हम हमेशा बात करते हुए आ रहे हैं कि कितनी अच्छी रिटर्न्स पिछले पांच सात सालों में दी है और वो इसकी रिटर्न्स में यहाँ पर दिख रही है। और दोस्तों अगर आपने इसकी इंसेप्शन में ही पैसा लगा दिया होता तो वो पैसा इस फंड ने आपका बयालीस हजार के आसपास बना दिया, यानी कि अट्ठाईस परसेंट की रिटर्न इस फंड ने आपको जनरेट करके दी है। वहीं दोस्तों अगर हम एसआईपी इन्वेस्टमेंट पे यहाँ पर बात करते हैं तो एक हजार रुपए से अगर आपने इस फंड में एसआईपी कराई होती तो पांच सालों में साठ हजार की आपकी लागत इस फंड ने एक लाख बहत्तर हजार के आसपास बना दी है, यानी कि लगभग तीन गुना इस फंड ने आपका पैसा कर दिया है। तैंतालीस परसेंट के आसपास की रिटर्न इस फंड ने जनरेट की है। तीन सालों में आप देखेंगे छत्तीस हजार की लागत इक्यावन हजार हो गई है, साठ परसेंट के आसपास की रिटर्न। तो रिटर्न्स इस फंड ने काफी अच्छी यहाँ पर दी है। लेकिन दोस्तों जैसे मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि अगर आपको सही मायने में ये जज करना है कि क्या वो फंड अच्छा परफॉर्म कर रहा है या नहीं, तो आपको कंपेयर उसको करना है उसके बेंचमार्क से और अलग जो अलग-अलग सेक्टर के इंडेक्स है उनसे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम इस फंड का कंपेरिजन इसके बेंचमार्क इंडेक्स से करते हैं तो पांच सालों में आप देखेंगे इस फंड ने 35 परसेंट की रिटर्न दी है और इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने 31 परसेंट की, तो चार परसेंट से ज्यादा रिटर्न इसने अपने बेंचमार्क से दी है। वहीं तीन सालों में इसने छह परसेंट ज्यादा रिटर्न दिया और एक साल में अगर आप देखते हैं इस फंड ने अट्ठानवे परसेंट की रिटर्न दी है और इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने सिर्फ सड़सठ परसेंट की। तो इस फंड ने लगातार अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट किया, जो कि एक अच्छी बात है। इसके अलावा हम एक और इंडेक्स से इसका कंपैरिजन अभी देख लेते हैं। अब दोस्तों अगर मैं इस फंड का कंपैरिजन निफ्टी आईटी इंडेक्स से देखता हूं, जो कि एक और आईटी इंडेक्स है, अगर आप यहां पर देखेंगे एक साल में इस फंड ने उस इंडेक्स को भी काफी कॉम्प्रिहेंसिवली बीट किया है। इस फंड ने बानवे तीन परसेंट के आसपास के रिटर्न दिए, वहीं निफ्टी आईटी के इंडेक्स ने 69% की रिटर्न दी है। वहीं दोस्तों अगर मैं पांच सालों की भी इनकी रिटर्न देखता हूं तो यहां पर भी आप देख सकते हैं कि ये फंड लगातार इस इंडेक्स को भी बीट करते हुए आ रहा है पांच सालों में। तो यानी कि जितने भी आईटी के इंडेक्सेस मौजूद हैं ये फंड उसको बीट कर पा रहा है, अपने बेंचमार्क इंडेक्स को भी और निफ्टी आईटी के इंडेक्स को भी। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव बात हो जाती है इन्वेस्टर्स के लिए। अब दोस्तों बात आती है क्या आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों ये एक अच्छा फंड है जो टेक्नोलॉजी सेक्टर में अच्छा रिटर्न्स दे रहा है और विद इन टेक्नोलॉजी सेक्टर भी ये कंपैरेटिवली कम रिस्क ले रहा है, क्योंकि ये मेजरली लार्ज कैप कंपनीज में आईटी सेक्टर की इन्वेस्ट कर रहा है। बहुत ज्यादा ये एलोकेशन स्मॉल कैप और मिड कैप कंपनीज में नहीं कर रहा है। ये मैंने आपकी थोड़ी देर पहले आपसे डिस्कस भी किया था कि टाटा एलेक्सी, हैप्पीएस्ट माइंड ऐसी कंपनीज में बहुत ज्यादा एलोकेशन टॉप टेन में नहीं दिख रहा है। तो ये मुझे एक पॉजिटिव बात लगती है कि अगर आप एक with in technology sector comparatively come risk लेना चाहते हैं तो आप ऐसे फंड का चुनाव कर सकते हैं। लेकिन आपको यहां पर एक चीज समझनी है कि इसका जो मेजर 50% एलोकेशन है वो चार कंपनीज में है, तो कंसंट्रेशन रिस्क यहां पर आपको ध्यान रखना है अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं। और दोस्तों अगर आप हाई रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर हैं तो ही आप टेक्नोलॉजी सेक्टर में इन्वेस्ट करें, और अगर आप इन्वेस्ट भी करते हैं तो 10-12% से ज्यादा पैसा किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर फंड में ना लगाएं। tickertape का लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है अगर आपको भी ऐसे ही एनालिसिस करना है। और दोस्तों अगर मैं टेक्नोलॉजी सेक्टर की बात करता हूं तो मुझे लगता है लंबे टाइम में टेक्नोलॉजी सेक्टर एक अच्छा सेक्टर साबित हो सकता है। मेरी तरफ से दोस्तों आज बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।